नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VkTull channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घूम करके खरीद कर और घूम करके मतलब उसी टाइम में बेच भी सकते हैं। दोस्तों ये आइडिया मैं आपको बताने वाला हूं। और दोस्तों ये जो बिजनेस है सिर्फ हज़ार से पंद्रह सौ रुपये के बीच में शुरू करके आप समझ लिए कि रोज़ाना पाँच छः सौ रुपये कमा सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पूरा अंत तक देखना पड़ेगा, तभी आपको पूरा समझ में आएगा कि मैं इस वीडियो के माध्यम से क्या बिजनेस आइडिया बताने वाला हूँ। दोस्तों ये गाँव में रहकर इस बिजनेस को किया जा सकता है। दोस्तों इस बिजनेस के बारे में जो मैं बताने वाला हूँ, दोस्तों इसके बारे में मैं पूरे विस्तार से समझाऊंगा कि गांव में किस तरह से आप खरीदेंगे और गांव में ही बेच देंगे घूम करके। और दोस्तों ये जो बिजनेस आइडिया है ये सीजनल बिजनेस है। ये भी बात मैं आपको बता दूं कि ये सीजनल बिजनेस है। हाँ, इसको बारह महीने तब चलेगा जब आप इसको खरीद करके स्टॉक करेंगे, और अगर खरीद करके अगर आप बेचते हैं तो ये सीजन में ये काम कर पाएंगे। मान लीजिए कि इसका जो टाइम होता है कटने का, मतलब ये सामान ये चीज़ मिलने का, तो ये एक से दो महीनों के बीच में इसको आप खरीद कर बेच सकते हैं। लेकिन अगर इसको बारह महीना इस बिजनेस को करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको उसको खरीद करके स्टॉक करके बेचना पड़ेगा। मतलब खरीद करके अपने घर पे ला करके स्टॉक करेंगे, उसके बाद आपको धीरे धीरे बेचेंगे, तो ये बारह महीना समझ लिए बेच सकते हैं। लेकिन जो मैं आइडिया लेकर के आया हूँ, इस आइडिया में स्टॉक करने के लिए मैंने बात नहीं बताऊँ, मैं बात मतलब नहीं बताऊंगा। ये मैं बताऊंगा कि खरीद कर गांव में घूम करके खरीदना है और घूम करके बेच भी देना है। मान लीजिए उतना ही टाइम में उसको खरीद भी लेना है और बेच भी देना है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सबसे पहले हम आपको बता ही देते हैं कि ये बिजनेस कौन सा है। दोस्तों ये बिजनेस है दाल, मसूर या किसी भी प्रकार का दाल जो है जहाँ पे उपज होता है, इसका मतलब जहाँ इसकी खेती होती है, जहाँ उपज हुआ है, जिस महीने में ज़्यादातर अभी देखा जाए तो मार्च से लेकर अप्रैल के बीच में दलहन का फसल का उपज होता है, मतलब तैयार हो जाता है। इस टाइम पे अगर आप घूमते हैं या इसके एक महीने बाद तक भी घूमते हैं तो घूम करके खरीद सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्त, और इसमें आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये पूंजी लगा करके घूम कर खरीद सकते हैं। और दोस्तों जितने कीमत पे खरीद सकते हैं, मान लीजिए कि हर जगह ये इसका खेती होता नहीं है, और समझ लीजिए कि जहाँ पर भी इसका खेती होता है उसके मान लीजिए थोड़े दूर और आगे जाएंगे, दो तीन किलोमीटर चार किलोमीटर और आगे बढ़ेंगे, तो दोस्तों आप या मान लीजिए कि तीन किलोमीटर पहले जहाँ है वहाँ आपने ख़रीदा और तीन चार किलोमीटर और आगे गए, वहाँ उनको उनके पास मान लीजिए कि उस प्रकार की खेती नहीं है, या हो सकता है दस किलोमीटर आगे गए उस चीज़ की खेती नहीं की जाती, किसी और फसल की खेती की जाती है, वहाँ पर उसको ले आकर आप बेच सकते हैं। दोस्तों ये समझ लीजिए कि नॉर्मल तरीके से बहुत ही सफाई के द्वारा आप ये काम करके पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए आप मसूर का दाल खरीद रहे हैं या मसूर खरीद रहे हैं, दाल नहीं सॉरी मसूर खरीद रहे हैं और सीजन में गए हैं, मतलब एरिया में निकले हैं, गांव में घूम रहे हैं। मान लीजिए कि आप चालीस रुपये किलो खरीद रहे हैं केवल मसूर। दोस्तों अगर मान लीजिए वहाँ से आगे जाते हैं, मसूर का दाल अगर अस्सी रुपये किलो है या साठ रुपये किलो है, मैं एक उदाहरण बता रहा हूँ। तो दोस्त अगर मान लीजिए आपने कहीं ख़रीदा और उन लोगों को जो जो व्यक्ति दाल खाता है और उसके यहाँ मान लीजिए खरीद कर मिलता है, वहाँ उपज नहीं होता उसका, अगर वहाँ घूम कर और थोड़ा आगे ले आ करके या कुछ दूरी पे जा करके अगर उसको बेचते हैं, चालीस रुपये किलो खरीदे आपने, अगर पचास रुपये किलो भी अगर आप उसको बेच देते हैं तो आपका समझ लीजिए कि उसमें एक किलो के प्रति दस रुपये आपको मुनाफा होता है। मैं एक छोटा सा बात बता रहा हूँ। आपने अगर पचास रुपये की पचास किलो अगर आपने ख़रीदा हुआ है और आप बाइक लिए हुए हैं तो दोस्त आप निश्चित तौर पे मान लीजिए कि दस रुपये अगर रखते हैं, मतलब उस पर दस रुपये भी अपना मतलब किराया और मेहनत रखते हैं उसमें, तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाँच सौ रुपये आप केवल कमा लेते हैं। दोस्तों ये नॉर्मल सा तरीका है, ये छोटा सा तरीका। और दोस्तों इसमें घूमना कितना, सारा दिन तो घूमना नहीं है, मुश्किल से दो से तीन घंटा आपको वर्क करना है, इतने देर में आपका काम हो जाएगा। और हाँ, एक बात और है इसमें, मान लीजिए आपने ख़रीदा और कहीं बेच दिया तो आप निश्चित तौर पे फ्री हो गए हैं, फिर से आप उसको ख़रीद सकते हैं, फिर बेच सकते हैं। आप चाहें तो जितना ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं उतना ज़्यादा ये कमाई हो सकता है। दोस्तों ये मैं खरीद बेच खरीद कर बेचने वाला, मतलब जहाँ खरीदते हैं वहीं घूम करके बेचने वाला बात बता रहा हूँ। अगर मान लीजिए इसका बिजनेस सालों साल तक आपको करना है, चलाना है, तो आपको इसमें पूंजी थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा, इसको स्टॉक करना पड़ेगा। बिना स्टॉक किए सालों साल ये बिजनेस आप नहीं कर सकते। तो दोस्तों आपको जो समझ में आए वही तरीका अपनाइएगा। दो तरीका मैंने आपको बताया। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो को पूरा आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।